हाय एवरीवन, मैं हूं dr shalini और मैं हूं एक naturopath, MD in naturopathy. Naturopath अपने पेशेंट का ट्रीटमेंट हमेशा नेचुरल तरीके से करता है। तो आज मैं लेकर के आई हूँ Hair milk. बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हो रहे थे मुझे dandruff के लिए, Hair fall के लिए और Alopecia के लिए। बहुत ज़्यादा लोग परेशान हैं कि जो भी पॉल्यूशन है मार्केट में, इन्वायरमेंट में, उसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। Alopecia के पेशेंट्स भी बहुत परेशान हैं, बीच-बीच में सर पर से बाल हट जाते हैं, गायब हो जाते हैं, तो उसके इन्फेक्शन को हटाने के लिए ये मिल्क बहुत अच्छा है। ये मिल्क ऑलिव और रोज़ का बेस है इसके अंदर और बहुत ही सस्ता उपाय है, घर का उपाय है और बहुत इजीली आप बना सकते हैं अपने घर में और बहुत इजीली यूज़ कर सकते हैं इसको। जिनको बहुत ज़्यादा Hair fall हो रहा है उसके लिए भी अच्छा है, dandruff के लिए अच्छा। अगर किसी को भी किसी तरह का इन्फेक्शन है Hair में, ईचिंग होती है या कुछ ऐसा है तो उसके लिए भी अच्छा है। शुरू में अप्लाई करने पे थोड़ी सी ईचिंग होती ज़रूर है, लेकिन वो कोई बड़ी बात नहीं है, वो आपके स्कैल्प को रिपेयर ही कर रहा होगा, तो उसमें डरने की ज़रूरत नहीं है। और बहुत अफोर्डेबल है और कोई भी इसको बना सकता है, आप हॉस्टल में भी बनाकर इसको रख सकते हैं। ये मिल्क बनाने से पहले एक बार फिर मैं आपको याद दिलाना चाहूँगी, Q&A with dr shalini मेरा नया चैनल है, उस पर अभी कोई वीडियो नहीं है, लेकिन बहुत जल्दी आपके क्वेश्चन का आंसर मैं वीडियो बनाकर डालने वाली हूँ। तो जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ जाके उसको सब्सक्राइब कीजिए और दस हज़ार सब्सक्राइबर होते ही मैं उस पर वीडियो डालना स्टार्ट करूँगी। तो चलते हैं वीडियो की ओर। एक बर्तन में हल्का गुनगुना पानी लेंगे, लुक वार्म वाटर, ज़्यादा बॉईल मत कीजिएगा, हल्का गर्म होना चाहिए। आप चाहे गैस पे गर्म कर लीजिए या फिर इलेक्ट्रिक केटल में गर्म कर लीजिए। उसमें डालना है हमें विटामिन सी की गोली। मैं सिलीन ले रही हूँ। सी की गोली, ये ध्यान रखिएगा कि जो ऑरेंज फ्लेवर होता है वो ना डालें, और वो मीठा होता है, वो इन्फेक्शन क्रिएट कर देगा आपके स्किन पे या बालों में, तो ये ध्यान रखिएगा। या फिर Ascorbic acid ले सकते हैं। गोली को पाउडर बनाया है और इस पानी में मिक्स करेंगे। और यहाँ पर मेजरमेंट जो है आपको वेबसाइट पे मिलेगी, जैसा कि मैं हर बार कहती हूँ, तो वेबसाइट पे जाकर देखिए। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है extra virgin olive oil. बहुत ही अच्छा होता है आपके स्किन के लिए, Hair के लिए, स्कैल्प के लिए, और विटामिन ई बहुत हाई होती है, तो एक्स्ट्रा कोई विटामिन ई ऐड करने की इसमें ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि अगर pure extra virgin olive oil आप मार्केट से ले रहे हैं तो वो अपने आप में सफिशिएंट इनफ है कि किसी और चीज़ को ऐड नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर मैं बाउल में ऑयल डाल रही हूँ। आप इसको मिक्सी के शेक जार में भी कर सकते हो और मसाला जार में भी कर सकते हो। और यहाँ पर मैं धीरे धीरे ये विटामिन सी वाला वाटर जो मिक्स किया था वो मिला रही हूँ और ये ब्लेंडर से ब्लेंड कर रही हूँ। और इस, इस पूरे प्रोसेस में आपको सेवन टू एट मिनट लगेंगे, टेन मिनट्स भी लग सकते हैं। और इसको मिक्स करते जाना है। और वर्जिन ऑयल जो ऑलिव ऑयल होती है उसकी अपनी टेंडेंसी होती है कि वो धीरे धीरे क्रीमी हो जाता है अगर आप उसको बहुत ज़्यादा मिक्स करेंगे तो। तो यहाँ पर मैं इसको एक्चुअली ये थोड़ा सा खट्टा है सिलीन की वजह से, इसलिए इसको पूरा क्रीमी होने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है, लेकिन ये क्रीमी धीरे धीरे हो जाएगा, एक मिल्क का फॉर्म ले लेगा। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अगर खाली पानी और तेल अलग रखते हैं और उसको मिक्स नहीं करते हैं तो वो मिल्क नहीं बन सकता, वो डायरेक्ट ऑयल ही रहेगा, तो आपको वो बेनिफिट नहीं मिल सकती जो एग्जैक्टली मिलनी चाहिए। और ये Hair पे जा कर के बहुत इजीली पेनिट्रेट होगा क्योंकि ऑयल का वॉल्यूम कम हो रहा है पानी के मिक्स होने की वजह से। और extra virgin oil ही ऐसा ऑयल होता है कुछ ऑयल में से जो पानी में मिक्स होकर के एक पेस्ट का फॉर्म ले लेता है। आपने मेयोनीज की रेसिपी में भी ये चीज़ें देखी होगी और बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका बालों पर। तो इसको मिक्स करते रहेंगे, बहुत पेशेंस रखना होता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है जो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ आप लोगों को, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और मेरे पिन कमेंट में मिलेगा। ये रोज वाटर है, मेडिकेटेड रोज वाटर। मैं ऑलरेडी इसकी रेसिपी वीडियो मेरे I want be heroine channel पे है, तो मैं उसका लिंक शेयर कर दूंगी ताकि आप वहां पर से देखें और उसको बना सकें। नेक्स्ट ये मैं ऐड कर रही हूँ इसमें। कंसिस्टेंसी आप उसको देखते रहेंगे और ब्लेंड करते रहेंगे, अगर मिक्सी में भी कर रहे हैं तब भी। और प्रपोर्शन कितना मेजरमेंट है इसका वेबसाइट पे बिल्कुल मिल जाएगा आपको, तो बिल्कुल जाके देखिए। और मिक्स करते रहिए, इसको मिक्स करते रहिए और धीरे धीरे डालना, इकट्ठे अगर आप डालेंगे तो मिक्स नहीं होगा, अलग से बबल्स आ जाएंगे। ये मैं आपको बता दूं प्रिजर्व करने का बहुत इंटरेस्टिंग तरीका। ऑलिव ऑयल एक ऐसा ऑयल है जो जम जाता है, अगर आप इसको फ्रीजर में रखेंगे तो ये जम जाएगा, तो ये बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है अगर आप इसको जमा दें ताकि ये आप बहुत लॉन्ग टर्म तक आपका ये मिल्क चल पाए। तो यहाँ पर मुझे जितना मिल्क दिखना चाहिए उतना हो गया है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एसेंशियल ऑयल। एसेंशियल ऑयल में मैं lavender oil ले रही हूँ, आप कोई दूसरा ऑयल भी ले सकते हैं। अगर dandruff बहुत हाई है तो Tea tree oil भी बहुत अच्छा काम करता है, तो Tea tree oil भी ले सकते हैं, बहुत अच्छा रहेगा। Rose marry oil ले सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कोई इनमें से कोई एक ही लेना है, सारे नहीं ले सकते। अगर आपने सारे ले लिए तो वो एलर्जी कर जाएगा। एसेंशियल ऑयल बहुत स्ट्रॉन्ग होता है और स्ट्रॉन्ग ऑयल जितना बेनिफिशियल है उतना ही ज़्यादा आपको नुकसान भी दे देगा अगर एक्सेस कर लिया। कुछ लोगों की परेशानी होती है, वो सोचते हैं अगर हम ज़्यादा अप्लाई करेंगे, ज़्यादा चीज़ें ले लेंगे तो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी मेरी प्रॉब्लम। ऐसा नहीं है और आपको दूसरी प्रॉब्लम घेर सकती है क्योंकि एसेंशियल ऑयल बहुत गर्म होता है, उसका बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, तो वो आपके स्कैल्प को भी जला देगा, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब इस बने हुए ऑयल को एक कंटेनर में रख लेंगे। उसके लिए आप कोई भी अच्छा बर्तन यूज़ कीजिए जिससे आप कंटेनर में डाल पाए। और ये यूज़ करना है आपको, मैं ये यहीं पे बता देती हूँ।
ये यूज़ करना आपको मिनिमम सेवन डेज़ का रिजल्ट है, मिनिमम सात दिन आपको लगाना ही पड़ेगा और मिनिमम हाफ एन आवर लगा कर रखना ही पड़ेगा। एक घंटा भी लगा कर आप रख सकते हैं इसको। एक घंटा लगा कर अगर रखेंगे तो रिजल्ट बहुत अच्छी होगी। जब भी यूज़ करें तो इसको शेक जरूर करें, क्योंकि इसकी बहुत बड़ी खासियत है कि इसका जो रोज़ वाटर है वो सेपरेट होता है, नीचे आ जाएगा आपका ऑलिव एक्सट्रैक्ट ऊपर आ जाएगा। तो इसको शेक करके जरूर यूज़ करें। मैंने यहाँ पर जो प्रपोर्शन बताया है वो सिर्फ एक बॉटल के लिए, ये हंड्रेड एम एल का बॉटल है जिसमें ये मैंने बनाया है, लेकिन आप इसको इंटू करके बनाइएगा, ज़्यादा बनाइएगा क्योंकि ये ज़्यादा लगता है, क्योंकि वाटर बेस है, इसीलिए ज़्यादा अप्लाई करना होता है सर के ऊपर। ज़्यादा बनाएंगे तो उसको प्रिजर्व करने का सिंपल तरीका है, किसी बर्तन में रखकर फ्रीजर में रख दीजिए, वो जम जाती है। जबकि ये तेल है फिर भी बर्फ़ की तरह जम जाएगी। जितना जितना यूज़ करना होगा उतना पिघलाइए, हंड्रेड एम एल के बॉटल में रखिए और इसको बाहर भी रख सकते हैं। ये करीबन एक महीने तक खराब नहीं होगा, फफूंदी नहीं लगेगी, लेकिन उसके ऊपर ये खराब होने का डर है। सिंपली स्कैल्प और अपने बालों में अच्छी तरह से इससे मसाज कीजिए और स्कैल्प में जरूर लगना चाहिए, लेकिन बालों में भी लगना चाहिए। और उसके बाद आप मिनिमम, अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप वर्किंग वुमेन या मेन है तो टाइम नहीं है तो हाफ एन आवर रखिए और वॉश कर लीजिए। उसके बाद आप day by day first day से ही ट्रिमेंडस चेंज देखना स्टार्ट कर देंगे और सेवन डेज में मेरे को रिव्यू जरूर दीजिएगा आप कि आपको क्या चेंज आया है। Alopecia के पेशेंट को भी मैं ये बता रही हूँ, जिनको भी स्कैल्प में इन्फेक्शन रहता है, इससे बहुत अच्छी रिजल्ट, क्योंकि इन कॉम्बिनेशन मैंने अपने कई पेशेंट पे देखा, रिजल्ट एग्जैक्टली बहुत अच्छा आ रहा है। बहुत जल्दी मैं ऑयल शेयर करने वाली हूँ बाल्डनेस या ब्लैक हेयर के लिए, दोनों अलग-अलग ऑयल होंगे, लेकिन उसके लिए मैं शेयर तो करूंगी, लेकिन उसकी चीज़ें आपको खुद इकट्ठा करनी पड़ेगी। आप लोगों ने बोला इसलिए मैं शेयर कर दूंगी, बट उसको अरेंज नहीं कर पा रही हूँ मैं ऑनलाइन पे, इसलिए मैं बहुत दिन से रुकी हुई हूँ और नहीं शेयर कर पा रही। लेकिन आप बोलेंगे तो मैं बिल्कुल कर दूंगी, लोकली आपको अरेंज करना पड़ेगा उसका सामान। तो देखा, ये सिर्फ चार इंग्रेडिएंट है, चार इंग्रेडिएंट से बनाई हुई बहुत सस्ती मिल्क, बहुत देखने में टेम्पटिंग और बहुत बढ़िया रिजल्ट, और सेवन डेज में ही आपके सर पे बिल्कुल बालों पे जादू करता है, हेयर स्ट्रॉन्ग बना देगा और हेयर की क्वालिटी थोड़ी थिक कर देता है, तो बहुत अच्छी सिल्की हेयर आपकी हो जाती है। तो बिल्कुल उसको ट्राई कीजिए आप। एंड में एक इम्पॉर्टेंट मैसेज जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ, फिर मेरा एक नया एक्सपीरियंस आ, मैं बताना चाहती हूँ। जिन लोगों को भी प्रॉब्लम हो रही है, हार्मोनल पिकॉस के पेशेंट है, कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, in combination curry leaf tea, green tea और इम्यून ड्रिंक बहुत अच्छा रिजल्ट दे रहा है। जैसे जैसे मुझे रिव्यू मिलते जाएंगे मेरे पेशेंट्स के या मेरे व्यूअर के, मैं अपने जितने भी रिव्यू हैं आपसे ज़रूर शेयर करूंगी। तो जो भी कंसीव करने में जिनको प्रॉब्लम आ रही है, प्लीज़ आप इस चीज़ पर ध्यान दें कि करी लीफ का जो वाटर है आपको दिन भर में एक लीटर जरूर लेना है।
येलो टी आपको दिन भर में 300 ml जरूर लेना है और 200 ml immune drink जरूर लेना है। चाहे आप उसके बदले में पानी स्किप करें, वाटर उतना ना लें, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कंसीव करने के लिए और बहुत ही मिरेकुलस रिजल्ट है बिना किसी दवाई खाए हुए। तो बिल्कुल उसको फॉलो कीजिए, इग्नोर मत कीजिए। आ, ये आपके, आप बहुत कॉन्शियस रहते हैं और क्वेश्चन पूछते हैं, अलग से वीडियो नहीं बना पा रही हूँ इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ। तो बिल्कुल उसको इग्नोर मत करो, फॉलो करो और रिजल्ट जरूर मिलेगा। मेरे 100 क्रॉस हो गए हैं, 100 ऐसे पेशेंट और व्यूअर हैं जो प्रेग्नेंट हो चुके हैं इनको फॉलो करके, इसलिए प्लीज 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 इसको फॉलो कीजिए। बस इम्यून ड्रिंक में ध्यान रखना है कि आपको पाइनएप्पल स्किप करना है, अनानास स्किप करना है अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहते हैं। और येलो टी में जब आप प्रेग्नेंट हो जाते हैं, ये पार्ट वन येलो टी है, आप पार्ट टू समर वाला नहीं ले सकते क्योंकि उसमें मिंट है जो कि प्रॉब्लम क्रिएट करता है सम टाइम, लेकिन वो पका हुआ मिंट है, फिर भी थोड़ा अवॉइड करो आप। तो आप येलो टी पार्ट वन लेंगे और इम्यून ड्रिंक के आप पाइनएप्पल स्किप करेंगे और रिजल्ट आपके हाथ में है, तो बिल्कुल ट्राई कीजिए, बिल्कुल मत भूलिए। तो बिल्कुल यूज करें Hair milk को और अपने स्कैल्प को और Hair को मजबूत बनाएं। और ये मेरी इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक जरूर करें, इसको थम्स अप जरूर करें, इसको शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में, सोशल मीडिया पे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद हो पाए। प्लेलिस्ट में ऐड करें ताकि बाद में आप इसको देख सकें। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को अगर नहीं किया है तो, ताकि फ्यूचर के अपलोड का अपडेट आपको मिल सके। सब्सक्राइब कीजिए मेरे दूसरे चैनल को Q and A with doctor Shalini, ताकि हर क्वेश्चन का आंसर मिल पाए। वेबसाइट पे जाना ना भूलें ताकि मेजरमेंट मिल पाए। तो फिर मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो पे किसी रेसिपी, इंफॉर्मेशन, स्किन केयर या Hair केयर के साथ। तब तक के लिए बाय।